हेलो एवरीवन वेलकम बेक टो माई चैनल केसे हो आप लोग तो मैं अभी-अभी मार्केट जा रही हूँ क्योंकि नवरातरी के लिए मैं सोपिंग कर रही हूँ तो ये मेरा नवरातरी व्लोग है और यहीं से स्टार्ट होता है और वहाँ जाकर हम साथ में सोपिंग करेंगे मेरा कैसे मेउप मेंगऊ रहएं कहां पर गई थी तो आप मैं इस वीडियो में मेरी वीडियो का लिंक दे दूगे यह लोग को आप जरू देintage तो मिलते हैं सोब पर क्लीप भी तो है यह दस है क्या है तो ऐसे तो फिर और भी समान देंगे मैं तो एक बार यह ले लेती हूं कि देना है कि जैसी रुपए का आपको बोल लहीं था नहीं था अपने तो पिच्चे यह इतने एक दो बच्चे एक तराव यह लगा लेगी सो फ्रेंड्स यह हमारे इनमानगड की लोकल सोफ है और यहां पर काफी ज़्यादा अच्छे अच्छी ब्राइटी है साइद मुझे लगता है काफी ज़्यादा समान यह दिली से लेकर आते हैं सेट भी हमने देखे काफी सस्ते सस्ते होल सेल का काम है और काफी कम रेंज पर मिल जाता है और इसी लिए हम इसी सोप पे आ गए हैं क्योंकि नवरातरी में थोड़ा एकठा समान लेना होता है कंसकों के लिए तो मैं यहीं से क्रीद रही हूं मैं और परतिभा दोनों साथ म यही है कैसे लगाओगे बीया मेरको यह वाले रबा दूस्वाश्ची के लगा है और वह वाले रबन है क्या है और कलीप बगेरा इनके लावाद जे सेट लूँ तो आपको यह प्यारे प्यारे पड़े आई एदेखा प्रतिभा इस और दिलिए से लाते हैं यही अलग अल क्या रहें जबी है इनके सारा दिली से लेकर आते हो कभी यह सच कहूं तो फ्रेंट्स मुझे भी लगता है कि दिली जाना चाहिए और हमें भी इस रोजनी मार्केट में सदर बजार में घूमना चाहिए काफी अच्छा सस्ता असमान मिल जाता है तो हमें भी ट्राय करना च हुआ जा रहे हैं फिर से स्टेशन की ओर क्योंकि वहां से मैं आ गई हो रते ही मैं ऑराविया को लेकि वहां से हमने थोड़ा सा समान क्रीदना है तो हम दोनों बाबेटी जा रहे हैं इदर स्टेशन में इंपास्य हुमारे है भाई सबस्त अ है तो मैं उसी से जा कर अपर थोड़ा खाने पिने वाला समान करीद दूंगी तो चलो चलते हैं के दीधा के चुप। में नहीं समया थाया कि मोस्या बाइस करीजों करा डाय तो इस देखाई है कि मैं गूमने के लिए स्चाइषिशं पर गई थी तो वहां इमारी एक श्वाप है वहां से मैंने इतना सारा समान खृएदा है ओ ये केली राव्या तो नहीं खाने वाले इतना सारा समान क्योंकि खाएगी तो नुक्सान भी करेगा चाहाँ जाएगा किस लिए खरीदा है क्यों खरीदा है इतना सारा समान पूरा एक थिला भरगे खरीद रखा है मैंने कम से कम दो जա करीदा था खाने वाला लेकिन इसके उपर अलग से व्लोग आएगा और ये जो आप समान देख रहे हो काफी सारा है और एक इदर थेला बरा हुए है पूरा का पूरा आप देख सकते हो ये मैंने जो है वन 75 रूपीज का ये डबा चोकलेट का खरीदा है काफी सारी चोकलेट है इसके अंदर आप देख सकते हो ये भी मैंने कंचकों को देने के लिए ही बाये की है ये चोकलेट सो प्रेंट्स मैं आपके साथ थोड़ा सा समान शेयर करने वाली हूँ क्योंकि मैं मोल में गई थी तो एक दीदी ने मुझे पूछा कि दीदी आपने क्या सोपिंग की थी तो मैंने कोई वैसे ज़्यादा सोपिंग नहीं की थी मैंने दो तिन चीज़े ही खरीदी थी जो मैं आज आपको दिखा रही हूँ ये आप देख सकते हो टोप है जो मैंने जूडियो के वाँ शोरूम से लिया था मैंने ये बोडी लोशन खरीदा था ये भी काफी ज़्यादा बेस्ट है और बिल्कुल लाइट है बिल्कुल लाइट है लगाने के बादे से फील नहीं होता कि हमने बहुत ज़्यादा कुछ हैवी लगा रखा है बिल्कुल लाइट फील होता है और स्मेल भी एक काफी जो है chemical वगेरा नहीं है local market से मैंने 400 रूपीज का था लेकिन discount करके मुझे 350 का मिल गया यह So friends वीडियो अच्छी लगे तो like करना, share करना और subscribe करना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए वाए